The live TV, sach sabse age.
नमस्कार, मैं हूं रंजीत झा और आप देख रहे हैं the live tv. Israel को बहुत ही बड़ा झटका लगा है। दक्षिणी गाजा में जब वह जंग लड़ रहा था तो उस वक्त हमास के लड़ाकों ने उसके एक बड़े अफसर को भी ढेर कर दिया, कुछ सैनिकों को भी वहीं जमींदोज कर दिया। इसके अलावा बताया जाता है कि कुछ सैनिक वहां घायल भी हैं। और यह जब घटना घटी तो इजराइल इसे छिपा रहा था, कबूल नहीं रहा था। फिर क्या था, हमास के लड़ाके समय समय पर वीडियो फुटेज भी जारी कर देते हैं और जैसे ही वीडियो फुटेज जारी हुए तुरंत इजराइल ने कबूल लिया कि हाँ, वो तो गए थे एक ऑपरेशन में, लेकिन वहां पर उनके अफसर भी ढेर हो गए, उनके सैनिक भी मारे गए और ऐसे में हमास के लड़ाके उन पर भारी पड़ गए। अब जरा देखिए, मिश्रा अमरेश ने एक ट्वीट किया है कि IDF admits to the death of two of its soldiers and the wounding of one officer, two other soldiers during battles in the southern Gaza Strip. कहा जा रहा है कि आईडीएफ ने दक्षिणी गाजा पट्टी में लड़ाई के दौरान अपने दो सैनिकों की मौत और एक अधिकारी, दो अन्य सैनिकों के घायल होने की बात स्वीकार की है। रिपोर्ट आज छपी है कि तेरह फरवरी को भी इजरायली सैनिक ढेर हुए थे और उसके अब वीडियोज सामने आने लगे हैं। लेकिन ये लोग मानते नहीं है ना, इजराइल वाले छिपाते हैं, अपने आंकड़े छिपाएंगे। अभी तक मात्र वो अपने सैनिकों के हत्या का जो आंकड़ा दिखाते हैं दो सौ से ढाई सौ के बीच का ही दिखाते हैं, लेकिन यह आंकड़ा बहुत बड़ा है जिसे छिपाया जा रहा है। कुछ ही आंकड़े ऑफिशियली सामने आ पाते हैं। हालांकि अगर इनका वश चले तो ये उतना भी ना दिखाएं, क्योंकि ये रिपोर्ट ही छिपा देते हैं, क्योंकि इन्हें डर है, नेतन्याहू को डर है कि अगर आईडीएफ के भीतर भगदड़ मची तो इजराइल की जनता उन्हें कभी माफ करेगी नहीं। आइए कुछ हेडलाइंस, कुछ रिपोर्ट भी दिखाते हैं, लेकिन उससे पहले जरा ये विजुअल अपने स्क्रीन पर देख लीजिए। इसे मिश्रा अमरेश ने शेयर तो किया है, लेकिन उन्होंने डिटेल में बस बातें वही लिखी हैं कि किस तरीके से हमला होता है, क्या असर होता है, कैसे दुश्मनों को पसीना छुड़ाया जाता है, ये तमाम सारी बातें उन्होंने लिखी तो हैं, लेकिन वीडियो देखना जरूरी है। यह वीडियो चूंकि अल-कसाम ब्रिगेड ने जारी किया है और इस वीडियो में भी दिखाई पड़ता है कि कैसे टारगेट पर लिया जा रहा है, निशाने पर लेकर हमास के लड़ाके इजरायली सेनाओं को ढेर करते हैं, जबरदस्त फायरिंग करते हैं, गोले दाग देते हैं और इससे इजरायली सेना ढेर हो जाती है। बताया जाता है कि ये वो फुटेज है जो हाल के दिनों में इजरायली सैनिकों पर हमास के लड़ाकों ने कार्रवाई की है, उससे जुड़ा हुआ है।
और इसके बाद भी जो तेरह फरवरी की घटना घटी थी उसका कबूलनामा हुआ। हाँ, वाकई में यहाँ पर इजरायली सैनिक मारे जा रहे हैं और यह संख्या बढ़ते बढ़ते बताया जाता है कि 240 तक पहुंची है। आइए कुछ रिपोर्ट भी हम इस संबंध में दिखा देते हैं। जो भी आपने वीडियो फुटेज देखे हैं उसको लेकर हमारे पास हिंदुस्तान टाइम्स की रिपोर्ट है। देखिए, गाजा, एक दिन में तीन इजरायली सैनिक मरे, हमास ने आईडीएफ के सैनिकों पर गुप्त हमले का फुटेज दिखाया है। यह हिंदुस्तान टाइम्स की रिपोर्ट है और इस रिपोर्ट ने यह साफ कर दिया है कि जो भी फुटेज जारी हुए हैं वाकई में ये वही फुटेज हैं जिसे हमास ने जारी करके इजराइल को कहा है कि भाई सच बोल दो, सच नहीं बोलोगे तो सच हम दिखा देंगे। लिखा हुआ क्या है जरा वो भी देख लीजिए। कहा गया है कि भले ही इजराइल गाजा के राफा शहर पर हमला करने की योजना बना रहा है, लेकिन पास के खान यूनिस में लड़ाई खत्म होती नजर नहीं आ रही है। हमास ने 25 फरवरी को फुटेज जारी किया जिसमें कथित तौर पर दक्षिण गाजा के खान यूनिस में तीव्र लड़ाई दिख रही दिखाई दे रही है। एक क्लिप में गाजा की एक इमारत के अंदर शरण लिए हुए आईडीएफ सैनिकों पर रॉकेट हमला दिखाया गया है। इस बीच इजरायली सेना ने एक ही दिन में तीन सैनिकों की मौत की पुष्टि की है। बढ़ती हताहतों की संख्या के बावजूद इजरायल के प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू ने राफा पर हमला करने की अपनी योजना दोहराई। और ये वीडियो जो आपने अभी हम बताए थे, आपको दिखाए थे, मिश्रा अमरेश ने शेयर किया था, वो अल-कसाम ब्रिगेड के द्वारा जारी किया गया वीडियो है और इसी से संबंधित है। उनका कबूलनामा आ जाता है क्योंकि फुटेज भी सामने आ जाते हैं। आइए कुछ हेडलाइंस देख लीजिए। इसके अलावा अभी जो हमारे पास एक रिपोर्ट है वो है टाइम्स ऑफ इंडिया की। टाइम्स ऑफ इंडिया ने एक रिपोर्ट तेरह फरवरी को जारी किए थे और उस वक्त भी बताया गया था कि इजराइल के सैनिक वहां ढेर हुए हैं। तो देखिए यहाँ पे बताया जा रहा है, जो टाइम्स ऑफ इंडिया की रिपोर्ट है उन्होंने वीडियो शेयर किया है, लेकिन जो हेडलाइन है वो देखना जरूरी है। इसमें कहा जा रहा है हमास का बड़ा दावा, आईडीएफ ने दक्षिणी गाजा में तीन सैनिकों की मौत की घोषणा की, क्या वे बिल्कुल नजदीक से मारे गए? अब इसमें जो लिखा हुआ है जरा वो भी देख लीजिए। एक दुखद घटनाक्रम में दक्षिणी गाजा में गहन लड़ाई में एक वरिष्ठ अधिकारी सहित तीन सैनिकों की जान चली गई, जिससे हमास के खिलाफ जमीनी हमले में मरने वालों की संख्या 232 हो गई। आईडीएफ ने आधिकारिक तौर पर लेफ्टिनेंट कर्नल रेस की मौत की घोषणा की। Netanel Yaakov Elkovi major Race Yair Cohen और सार्जेंट प्रथम श्रेणी, फिर जो है बताया जा रहा है जिब चेन, उनके नामों का खुलासा करते हुए इन मौतों के साथ साथ 630वीं बटालियन के अन्य दो सैनिक भी उसी गहन लड़ाई में गंभीर रूप से घायल हो गए, जैसा कि आईडीएफ ने बताया है। मारे गए सैनिकों की संख्या हमास के खिलाफ चल रहे जमीनी हमले में आईडीएफ के सामने आने वाले चुनौतियों को उजागर करती है।
और इससे देखिए कि जो टाइम्स ऑफ इंडिया की रिपोर्ट है, इसमें भी इसी बात का जिक्र है कि हाँ, इजरायली सैनिक मारे जा रहे हैं। अब टाइम्स ऑफ इजराइल की रिपोर्ट को देखे बिना आप कैसे समझेंगे कि भाई हुआ क्या है? तो ये लीजिए, टाइम्स ऑफ इजराइल की भी रिपोर्ट हम आपको दिखाते हैं। यहां क्या कहा जा रहा है कि आईडीएफ ने कहा कि सप्ताहांत की लड़ाई में कई गाजा बंदूकधारी मारे गए, कंपनी कमांडर की हत्या। ये कंपनी कमांडर की जो हत्या हुई है वो इजरायली कमांडर हैं। अब हम उनकी तस्वीर के साथ आपको बता देते हैं कि कौन मरे हैं। बताया जा रहा है कि शनिवार शाम को सेना ने सप्ताहांत में उत्तरी गाजा में लड़ाई के दौरान मारे गए एक अधिकारी की मौत की घोषणा की, जिससे हमास के खिलाफ जमीनी हमले में मारे गए सैनिकों की संख्या 238 हो गई। अब ये जो 238 हुई है उसमें 232 की बात हुई थी, लेकिन यह आंकड़ा 240 तक पहुंचा है। अब यह क्या लिखा गया है कि उनका नाम मेजर इयाल शुमिनोव 24 बताया गया, जो 24 वर्ष के थे, जो कार्मियल से गिवती ब्रिगेड की सेकंड बटालियन में कंपनी कमांडर थे। और यहीं पर उनके जो मुठभेड़ हुए हमास के लड़ाकों से, उसमें ढेर हुए हैं। इनकी तस्वीर जरा आप अपने स्क्रीन पर देख लीजिए, इसमें लिखा हुआ भी है मेजर इयाल सुमिनोव 24 फरवरी 2024 को उत्तरी गाजा में लड़ाई में मारे गए। इजरायली रक्षा बल ने इस बात की पुष्टि की है। इस संबंध में एक आखिरी हेडलाइन और ही देख लेते हैं, टाइम्स ऑफ इजराइल की ही रिपोर्ट है। इसमें जो बताई जा रही है बातें वो भी बताएंगे कि हाँ वाकई में नुकसान तो भाई हो रहा है। देखिए, गाजा में दो सैनिक मारे गए। आईडीएफ का कहना है कि बंदूकधारी भागते हुए नागरिकों के बीच छिपे हुए पाए गए, लेकिन यहां भी इजरायली सेना टारगेट पर आई और इजरायली सैनिकों को ढेर कर दिया है हमास के लड़ाकों ने। और लिखा गया है कि दो सैनिकों की मौत से इजराइल के लंबे जमीनी हमले में मरने वालों की संख्या 240 हो गई, क्योंकि सैनिकों ने पट्टी के आसपास विभिन्न हॉटस्पॉट में लड़ाई जारी रखी। साथ ही सुदूर दक्षिणी गाजा शहर राफा में आक्रामक हमले को बातचीत के बाद कुछ समय के लिए टाल दिया गया। सप्ताहांत में युद्ध विराम और बंधकों को मुक्त कराने के समझौते में दुर्लभ प्रगति होती दिखाई दी। अब यहाँ पर स्थिति यह है कि इजराइल के पास कुछ विकल्प है नहीं। अब वो अपने सैनिकों की शहादत को लगातार देख रहा है, तो इससे उनके भीतर छटपटाहट है। अब वो कैदियों की रिहाई के लिए या युद्ध विराम की ओर बढ़ना चाहते हैं। कुछ समय के लिए हमला को टाल भी रहे हैं, लेकिन देखिए आगे होता क्या है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आप सभी का हमसे जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
The live TV, sach sabse age.